नवास्कार बोटमाने भेकोल लार्णु इच्छोर सेनल तोलोई अपनों को स्वागराम जनाएशो असाम्टेट देली टोक्सर अजी आमी सारीट नमबर भीड़ेतो आलो सुना कोड़ेम अजरी भीड़ेतो आमी इंग्लिस पेडागोजी इंग्लिस पेडागोजी डेवलोपमेंट आप फोर स्किल याटा लेंग्वेज डेवलोपकोर जीता फोर स्किल आसे आमार सारीटाइस स्किल आसे हे सारीटाइस स्किल रभी हो आजे आमी आलो सुना कोड़ेम आड़े सारटा स्कील पर होहां परहां प्रहुन प्रहँ परहmen तॉ माधाय तुम्ह 27 श्क्राहर में सक्षिपागा किड़ी सव होगी Sequence of Developing of Language skill अमारे ऐस istem। Kung यह सीयट हो मैं सिक्रों स्किल है मैं स्किल हो और स्किवेंश मोड है सेकन अट क mercy है स्किल हो यह स्कियंस की मिलावड है विह को स्किल हो आगए da papar sequence विह तो परفسिशिंश मोड है वह आपर स्कियंट कही किकर स्किल तायय पिभी फार्स दो लिसेनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग and रायटिंगatta को है अधेजifi लve topics. कोंसले लोकर से लीकिंग, स्पीकिंग, औरो लीतनीग सरे लईते हैं nowadays. ली्शेनिंग讲्पेश् oni रायटिंग में लेतर्थक सोल्य है सोल्ट महरतों का है। क्वेस्ट नहीं पराया मेशताई मैं डविते कऴ से कटो आलक स्वीदिक तुछी के गतलक बातो बUST हीकते भू fit की क्या क्याक है काण मेनें है क्या परिके स्ब्सक्राइक कुछकी कंता करें हैं त्यP रिशेक बोदाल नत अंगा भीकर आके क्यों ड़। पोला अमार एक्तिफ हो सबस्यान थे निल्हादद है ? तो Speaking to है चिन्थ को बिया क्यों कि हो Speaking to को मानुहाइटी अक्रियेटिव प्रोस्च कि बहुत कफिटा क्यों कि म cidade माईल और पच्छाइब वह क्यों के म ह्ंद मीख विलेव तो प्रोड़ाक्टिव अरू क्रियेटिव हुए आरू आमी निजे एक्टिफठ थाकों speaking तो निजे एक्टिफठ थाके बुलोगे आधा स्पिकिंग स्किल्ट next तो है रीडिंग स्किल्ड रीडिंग स्किल्ट तो ही से रिसेप्टिफ अरू पिसिफ कारण आमी कुन बड़ा धो यहां बूक राइटरायर लिखीट हो गोशे लिखा किटा आमी की करूँ रीदिंग करूँ आमी यहां प्रिसिफ प्रोसेसों थाको आमी राइटरायर लिखा किटा आपोँ है पोहिया सो तार आमार को धोन इमान एक्टिफनेस न ठागे हे कारण आमी राइटरायर लिखा कराकर है न और रीषिफ करूँ धे लिखिफ राइटिस पुलिक बाधा आमी प्रीसिफ बुलीकूँ यहां reading स्केल तो इस दिखिनी और जुँटा स्किल कि वालो एहरा से लिसेंग रिदिंग रिडिंग तो किये रिसेप्टिफ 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 होए कियो हुँआ अ मी बहुआ और किता पोही आचु है शामने की बेलेगे लिखा कि तावखन आमी टार जेटू इनफर्माशन हीने आमी रिसीफ कोरी सू हीकर आमी रिसेप्टीव बुलिकों जेटू स्पिकिंग आरो राइटिंग अमार जेटू अप्रसेजुद आमार जेटू एक्टिव निस तो आमार जोड़ी तो ही ठाके आमी रिसेप्टीव बुलिकों आरो एक्जामार कारना भूर्ट इम्पोर्टेंट होए एते हले सीद्टीव इड़िफिव बुलिकों इसकेमिंग बुलिकों आरो इसकीमिंग मने की होए रिदिधिंग रेपेट लिफोर्ड मेंट पॉंट्स आमी जेट्या कुन बाटा लिखा टोपिक और मेंट पॉंट्स तो पुहिम होकोए आमी ठाक की बुली कों, skimming बुली कों, reading rapidly आमी जीटा कुमाटा बोस्तोर मेंपोट की ख़र कोई, मेंपोट की गेडार कों, बाइ इनफर्मेशन तो गेडार करो, आमी ठाक की बुली कों, skimming बुली कों, और ए skimming प्रसेसों लेखातो, भाइ अब हे topic टू पोटी टू words जा आमी तो पाइड पाइड सप्पेसिफिक इन्फरमेशन आमी जिटे कुनबाता लेखार बा कुनबाता टोपिकोर एथा स्पेसिफिक इन्फर्मेशन रो कारणा आमी पोहूँ तिते आमी तक स्केनिंग बुली कौँँ आपी धुर्ण माज़ cotton जिटे को स्पेसिफिक इन्फर्मेशन लगोचे, आमाकी इन्फर्मेशन लगता बुली कीㅠㅠ पोईजन नाए आमी जास्ट स्कूड़े फ्रायाजाम मनेघ चैन स्कैन और स्कैन कोरी हैं जीतुए प्सेसिफिक इन्फोर्मेशन लागे आमा की इन्फोर्मेशन लागे तो भी आतायाको डांगोडाशन रश्तिया उट्षे से स्कैनिंग ब्लिक हो तो स्कैनिंग प्रशेस तो लेखाटूर आमी जास्त किसमान आमी बिस्वरा स्पेसिफिक इनफर्मेशन है पोईजोन होए बाके लेखाटूर आमी जास्त थे इस स्पेसिफिक इनफर्मेशन तो कारने आमारा लेखाट आमी स्कैन करों आए शे तो है स्कैनिंग तो स्कीमिंग तो क्यों स्कीमिंग त का आम आ जीदू लागे है कि तु है अमी चेन कोरी ताक पोहूं ते अता है इसे एक्स जी लुधिंग तो कर तो रिदिंग लंगार टेक्स often for pleasure and for overall understanding तो अपना extensive reading तो की है आमी जेते आमी एकषड़ दांगर किता पोहिम आमीं की हों का for pleasure for pleasure for pleasure कारना बहुँ बा for overall understanding अभाया upward understand ? काहनी तर्य अभाया आफ़्भी अभाया आछी बुझेज व्योर बीट धा लुकु कार ना पहूं फिया लागे ले रीदिंग नभेले होग रीदिंग मैगाजिने होग खेखिनी आमी यह तो कहेगो extensive reading नेक्स्ट आहले intensive reading तो intensive reading तो की होए reading for detailed information with specific understanding आमी जिटे कुनुबाटा लेकार आमी detail information पाबुले पोहुं पोटिटु line और पोटिटु word और पोटिटु factor आमी जिटी आ अंडरस्टेंडिंग पाबुले पहुं आमारा जिटु deeply understand यह तो पाबुले पहुं तो आमी थाको intensive reading अमिया डिटेल इन्फर्मेशन लागे भो आरू पोटीटु वर्ड बा आमार चीटु अंडरस्टेंग खेटु लागे भो इंटेंसिफ रीडिंग हो तो त्या आमी रीडिंग स्किल पर आहे भो लोगा क्वेशन और जीगुनु क्वेशन आमी इता है कोड़ भो पारें Effectively one should have minimum knowledge of sound आमा कुन बाता भाखा को बोले होले आमा की होर नोलेश लागेबो sound अगेबो, syllable नोलेश लागेबो, word stress अगेबो, sentence stress अगेबो, intonation स्य लागेबो आपन हम आपना लोगोर जिटी intonation की होए, sound stress की हो, sentence stress की होए, word stress की होए, syllable की होए यहने बाट आपनोंको धारणा से जरी ना है आपनोंके कमेतों जनावो तो इकटाउप प्रोट मोँए एता शॉर्ट वड़ज़ रेसे बनाई दिम तो नेक्स्ट वर है से राइटिंग स्किल्ड तो राइटिंग स्कील्ट तो की होये एठा effective writing कोई बूले आमा say-up process है है अविप्र ऐथो मिट्पर रिखार सुपर आप plan ।多 हमा आपके के लिखी है लिखी penalty ने एड़ां कोई बूलेग ने लिखार आप अमीं लिखा के निए कि बार ठाकी गोई निए कोई निए कि अधाब आ फ्रोफेशन ठाकी गोई निए लिखोते खेट मी रिवाइस कोई बोलेबो और नेक्स लास्ट त्यप टो है इडित कोई बोलेबो इडित टू की होए आम्मा जेले लिखी जाते कि बार ग्रामेटिकल अधिके रिवार्स होँछे को पाद डारी ठागी कोई शेकी कोई निगी हे खेने आमी इडिट को बोलाएब। तो फूलले राइटिंग स्किल तो आमी शाइटा प्रोसस थाके प्लैन, राइट, रिवार्स एड़ एडिट प्लैन आटा माँ की करों कुण बाद टोपिक आमी सेलेक करूं रइट राइट अब है टोपिक पो लिखूं रिफाइट आप मि की करूं रिफाइट राइटन्ग प्रोसेस तो आखा करना अपनलों कोड़े विरोटो बहुत हेलफुल होबो अपनलों कोड़े इंग्रीज पेडा कोजरीर जीतुब डेफलोप्मेंट फोर्सकिलर कारने तो यहारपर आखा जिकनुग क्येशन आपनलों के कोरिबो पारिबो बले मुँआ आखा करेजो आखा करना अपनलों के विरोटो बहुत होबो यहारपर आखे बलोगा जिकनुग क्येशन आपनलों के कोड़ेबो पारिबो तो नेक्स्ट मुआ आखा कोड़ा भीडो लोए असाम्ते देली रक्षर आरवाता अइन आखा भीडो लोए मुआ आखा हैं आखा कोड़ेबो लोए मुआ आखा कोड़ेबो लोए मुआ आखा हैं